सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से। प्रेम कोई सीधी साधी गाय नहीं, खूंखार शेर है जो अपने शिकार पर किसी की आंख नहीं पड़ने देता। हमारे जीवन में जो भी दृढ़ और स्थायी खुशी है उसके लिए नब्बे प्रतिशत प्रेम ही जिम्मेदार है। यदि किसी को देखने से या स्पर्श करने से या सुनने से या बात करने से हृदय द्रवित हो तो इसे स्नेह कहा जाता है। Aaj Ka Panchang उन्नीस जनवरी दो हज़ार तेईस दिन गुरुवार, माघ मास के कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि दोपहर एक बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। ज्येष्ठा नामक नक्षत्र दोपहर तीन बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत मूल नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर एक बजकर उनचास मिनट से तीन बजकर नौ मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से बारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा वृश्चिक राशि पर दोपहर तीन बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत धनु राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य मकर राशि पर रहेंगे। सिंह राशि उन्नीस जनवरी दो हज़ार तेईस दिन गुरुवार। आपको अपना अधूरा काम समय पर पूरा करने के बहुत से मौके मिलेंगे। आपकी दूसरी परेशानियां भी तुरंत दूर हो जाएगी, उसके बारे में चिंता न करें। आज अधिक से अधिक काम करने की कोशिश करें क्योंकि आपको आज के अपने सब कामों में सफलता मिलेगी। आप अपने किसी करीबी से सलाह ले सकते हैं। व्यवस्थित दिनचर्या रहेगी तथा कार्य मन मुताबिक तरीके से बन जाने से आत्मविश्वास भी बढ़ेगा। संतान के करियर संबंधित किसी समस्याओं को सुलझाने में महत्वपूर्ण व्यक्ति की सहायता मिलेगी। धार्मिक गतिविधियों में भी रुझान रहेगा। किसी व्यक्ति के साथ बातचीत करते समय उनकी भावनाओं को ठेस ना पहुंचे, इस बात का ध्यान रखना होगा। परिवार के लोगों के साथ चर्चा करते समय पुरानी बातों का जिक्र ना करें। आपके द्वारा बोली गई बातों के कारण विवाद हो सकते हैं। व्यापार से जुड़े लोगों को मित्र की मदद से काम प्राप्त हो सकता है। रिलेशनशिप संबंधित बातों में चिंता हो सकती है, वह दूर होने लगेगी। सावधानियां, कोई पारिवारिक मसला और अधिक बढ़ने की भी आशंका है। अपने स्वभाव में धैर्य व नरमी बनाकर रखें, गुस्से से बात बिगड़ सकती है। किसी भी प्रकार की यात्रा नुकसानदेह हो सकती है। इस समय वर्तमान परिस्थितियों में ही रहना बेहतर है।
पेट दर्द की तकलीफ गलत खान पान की वजह से हो सकती है, ध्यान रखें। बात करते हैं लव लाइफ की। पति पत्नी के बीच मधुरतापूर्ण संबंध रहेंगे। प्रेम संबंधों में स्थायित्व लाने के लिए एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान अवश्य करें। आज के दिन अपने साथी को प्रेम से संबंधित उपहार या अपनी भाव गंभीरमा के द्वारा आश्चर्यचकित करने का है, लेकिन साथ ही साथ कुछ अन्य चीजें भी कुछ समय से अपना ध्यान आपकी ओर आकर्षित कर रही है। आपने अपने साथी को हर तरह से अपना मान लिया है। अब यह समय अपनी प्रशंसा दिखाने का है और यह सुनिश्चित करें कि वही चीज आपको सहृदय वापस मिले। हालांकि आज अपने साथी के अनदेखे रिश्ते में तनाव को बढ़ा सकती है। बात करते हैं करियर की। आज के दिन एक नए व्यापार को लगाने का समय है। काफी समय से बात आपके मन में थी, परंतु उसे उपयोगिता में नहीं ला पा रहे थे, लेकिन आज के दिन इसको पूरा करने का है। आपको कई नए अवसर मिलेंगे और सब वैध एवं असली होंगे। अगर आप विवेकपूर्ण तरीके से निर्णय लेंगे तो जो भी मुश्किलें आ रही थी वे धीरे धीरे लुप्त होती चले जाएगी। एडवर्टाइजमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा करने का प्रयास करें। इस समय की गई मेहनत के निकट भविष्य में परिणाम हासिल होंगे। दूर दराज की व्यवसायिक पार्टियों के साथ भी अपना संपर्क बनाए रखें। बात करते हैं सेहत की। कभी कभी आत्मविश्वास डगमगा सकता है। मानसिक स्थिरता के लिए मेडिटेशन बहुत जरूरी है। आप एक साथ आराम और सुरक्षा दोनों के बारे में सोच रहे हैं। अपने दिमाग को थोड़ा आराम दें। समय से आपको स्वीकृति भी मिलेगी और बाकी सभी अच्छी चीजें भी होनी है। सब चीजें ठीक हो जाएगी, निश्चिंत रहें। देर रात तक ना जागें। कोशिश करें कि अपनी सुबह की नींद का लालच छोड़कर उस समय का उपयोग अपनी सेहत को अच्छी बनाने के लिए करें, जो आपकी थोड़ी सी भी लापरवाही से खराब हो सकती है। आज का उपाय, आज भगवान विष्णु की पूजा करें, शुभ रहेगा।
दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।